Hey guys, welcome to my YouTube channel. और आज हम इस वीडियो में करेंगे OnePlus Nord का रिव्यू और शेयर करेंगे अपने एक्सपीरियंस को आपके साथ कि इस फ़ोन को चलाने के बाद मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्योंकि हम पिछले कुछ महीनों से इस फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं। बात करेंगे हम इस फ़ोन की कुछ अच्छाइयों को और कमियों को, और ये देखेंगे कि ये फ़ोन लेना आपको कितना सही होगा 2021 में। तो आप इस वीडियो को देखिएगा मेरे दोस्त एंड तक, और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो उसे लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं मोबाइल के डिज़ाइन की, कलर की और लुक्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोबाइल जो है वो ब्लू मार्बल कलर में है और मोबाइल के बैक में आप देख सकते हैं काफ़ी शाइनिंग भी है और डिज़ाइन जो है वो काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है और प्रीमियम लुक्स आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको मोबाइल में बैक और फ्रंट में ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है, जिससे मोबाइल में जो शाइनिंग है वो ज़्यादा आपको देखने को मिल जाती है और मोबाइल का लुक्स भी है काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और यहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगा कि आप मोबाइल में कवर का यूज़ करें, क्योंकि मोबाइल जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी है। तो चलिए अब हम बात करते हैं मोबाइल की डिस्प्ले की। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको मिलता है 6.44 इंच का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, और जिसका व्यूइंग एंगल और जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट, जिससे डिस्प्ले में काफ़ी स्मूथनेस आपको देखने को मिलती है। और अच्छी बात यह है कि डिस्प्ले में आपको एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट भी देखने को मिलता है, जिससे आपको वीडियो में काफ़ी अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाती है और वीविंग एंगल भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। बात करें मोबाइल के ब्राइटनेस की, तो यहाँ पर आपको ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। यदि आप मोबाइल को डे टाइम में यूज़ कर रहे हैं या आउटडोर यूज़ कर रहे हैं तो आपको ब्राइटनेस जो है डिस्प्ले की वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। बात करते हैं हम फ़ोन के चिपसेट की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है सेवन एन एम का चिपसेट और साथ में आपको देखने को मिल जाता है स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी का प्रोसेसर, जो कि एक फाइव जी प्रोसेसर है। और इस प्रोसेसर के कारण इस फ़ोन की स्पीड और परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। साथ में आप यहाँ पर डिफरेंट टाइप के ऐप्स भी यूज़ कर सकते हैं, डिफरेंट टाइप के गेम्स भी यूज़ कर सकते हैं, और जैसे कि हैवी गेम्स जैसे पबजी और सी ओ डी और फौजी गेम्स आप विदाउट एनी लेग इस फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं।
बात करते हैं मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एंड्रॉयड वर्जन 10 और साथ में आपको देखने को मिल जाता है ऑक्सीजन ओएस का वर्जन 10.5। तो इस ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको मोबाइल में काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप वॉलपेपर, आपको डिफरेंट टाइप के वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पर क्लॉक की स्टाइल भी डिफरेंट टाइप की देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट्स के जो स्टाइल हैं उसे भी आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप में देख सकते हैं और जो भी आपको पसंद है उसे आप यूज़ कर सकते हैं। साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं बटन का जो है एक ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें आप डिफरेंट टाइप के कलर्स दिए हुए हैं, आप इस कलर में से किसी भी एक कलर को चूज़ कर सकते हैं। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं टोन्स का भी ऑप्शन दिया हुआ है, सिस्टम आइकॉन्स का ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें आप आइकॉन्स के शेप को बदल सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आइकॉन का शेप दिया है राउंड, या फिर आप स्क्वायर आइकॉन का शेप भी लगा सकते हैं, टीयर ड्रॉप भी लगा सकते हैं या राउंड राउंड रेक्टेंगल का भी यूज़ कर सकते हैं। डिफरेंट टाइप के आप ऑप्शन यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इस ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको कस्टमाइजेशन काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। ऑक्सीजन ओएस ऑपरेटिंग सिस्टम काफ़ी अच्छा होता है और मुझे भी काफ़ी अच्छा लगता है। आपको कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम पसंद है ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मुझे ये ऑपरेटिंग सिस्टम इसलिए पसंद है क्योंकि यहाँ पर आपको ब्लॉटवेयर देखने को नहीं मिलते हैं, कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलता है, काफ़ी क्लीन ऑपरेटिंग सिस्टम है। यहाँ पर आपको पहले से कुछ प्री इंस्टॉल ऐप देखने को मिल जाते हैं, लेकिन सभी के सभी ऐप्स यूजेबल होते हैं। आप देख सकते हैं बैक में आपको फोर कैमरे को सेटअप दिया हुआ है और एलईडी फ्लैश भी देखने को मिलता है। फ्रंट में आप देख सकते हैं ड्यूल पंच होल डिस्प्ले दिया हुआ है। यहाँ पे फ्रंट में आपको ड्यूल कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। और बैक में यदि हम बात करें तो यहाँ पर आपको मेन कैमरा मिलता है 48 मेगापिक्सल। बात करें पिक्चर क्वालिटी की तो यहाँ पर आपको पिक्चर क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है और वाइब्रेशन जो है आपको पिक में काफ़ी कम देखने को मिलता है और कलर्स की साफनेस भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। पिक चाहे आप नाइट टाइम में लें या डे टाइम में लें, आपको पिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है और फोकस भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। लेकिन यदि मैं बात करूँ, अभी भी कैमरे में इंप्रूवमेंट होना काफ़ी बाकी है, शायद ये इंप्रूवमेंट आपको नेक्स्ट अपडेट में देखने को मिल जाए। बात करते हैं मोबाइल की बैटरी की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है four thousand one hundred fifteen M H की बैटरी। और यदि बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पर आपको नॉर्मल यूज़ में मिल जाता है सेवन टू एट आवर्स का बैटरी बैकअप। और मेरा जो यूज़ है वो काफ़ी हैवी यूज़ है, तो मुझे इस फ़ोन को दिन भर में दो बार चार्ज करना पड़ जाता है। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है थर्टी वाट का चार्जर, फिर भी आपको इस मोबाइल को चार्ज करने में अप्रॉक्स वन आवर लग जाता है। यदि आपका यूज़ हैवी है तो आपको इस फ़ोन को दिन भर में दो बार चार्ज करना पड़ सकता है। बात करते हैं हम सेंसर की, तो इस फ़ोन में आपको डिफरेंट टाइप के सेंसर देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करते हैं। और फिंगरप्रिंट सेंसर आपको इन डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और फिंगरप्रिंट सेंसर आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करता है।
यदि हम बात करें इस फ़ोन की कमियों की तो यहाँ पर आपको 3.5 पॉइंट mm का जैक देखने को नहीं मिलता है, साथ में आपको आपको एसडी कार्ड का सपोर्ट भी देखने को नहीं मिलता है। और मेरा मानना यह है कि इस फ़ोन का जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा है। ये फ़ोन आपको तकरीबन बाईस हज़ार पच्चीस हज़ार तक में मिलता तो काफ़ी अच्छा होता। और यहाँ पर अगर हम बात करें कैमरे की तो कैमरे में भी अभी इम्प्रूवमेंट होना काफ़ी बाकी है और शायद ये इम्प्रूवमेंट आपको नेक्स्ट अपडेट में देखने को मिल जाए। और ये तो रही इसकी कुछ कमियाँ। और अगर अच्छाइयों की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एक काफ़ी अच्छा डिस्प्ले जो कि 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है, एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है। और डिस्प्ले में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। बैक में और फ्रंट में आपको ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अच्छी चीज़ मिलती है आपको ऑक्सीजन ओएस का ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसमें कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस भी काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। ब्लॉटवेयर एकदम नहीं देखने को मिलते हैं, विदाउट एनी एड आपको ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ इसकी अच्छाइयाँ हैं। मेरा मानना ये है कि इस फ़ोन की ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है और मैं इस फ़ोन को पिछले कुछ महीनों से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे इस फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। इस फ़ोन की मुझे प्राइस रेंज थोड़ा सा ज़्यादा लगती है और यदि मैं कंपेयर करूं अदर कंपनी से जैसे कि रियलमी, वीवो या शाओमी से, तो वहां पर आपको इस प्राइस रेंज में प्रोसेसर काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, जैसे कि डायमेंसिटी 1000 प्लस देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है सेवन सिक्सटी फाइव जी के मामले में। तो मुझे इस फ़ोन की थोड़ा सा प्राइस रेंज थोड़ा सा ज़्यादा लगी। तो ये रहा मेरा इस फ़ोन के साथ एक्सपीरियंस। आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को यदि पसंद आए तो उसे लाइक शेयर जरूर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए विद बेल आइकन। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।